हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने dainikstudypoint यूट्यूब चैनल में। और देखिए आज एक बार फिर एक वीडियो लेकर आई हैं और इस वीडियो में ना देखिए जैसा कि आप सभी को पता है कि हरियाणा में टीजीटी के एग्जाम चले हुए हैं। तो देखिए आज एग्जाम था फिजिकल एजुकेशन वालों का, तो उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आए हुए हैं, हरियाणा जीके से संबंधित किस प्रकार के क्वेश्चन है, कैसा पैटर्न रहा एग्जाम का, तो ये सब जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखना। और देखिए अगर आप हरियाणा में किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इस वीडियो को अवश्य देखना, क्योंकि इससे पता चलेगा कि अब आगे किस प्रकार का पैटर्न आने लगा है। तो देखिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगे तो इसे लाइक करना, शेयर करना। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए ये रहा आज का पेपर और ये वही पेपर है जो आज फिजिकल एजुकेशन वालों का हुआ है। तो देखिए इसमें ना पहला क्वेश्चन है ये है, अफ्रीका की पांचवी सबसे ऊंची चोटी माउंट मेरू पर किस हरियाणवी ने तिरंगा फहराया? तो देखिए अफ्रीका की जो सबसे ऊंची चोटी है माउंट मेरू, इस पर किसने तिरंगा फहराया? तो ये फहराया है रोहतास खिलेरी ने। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए इसका संबंध देखा जाए कहाँ से है तो ये हिसार डिस्ट्रिक्ट से है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। और देखिए इसकी जो ऊंचाई है ये कितनी है तो ये है पाँच हज़ार आठ सौ पचानवे, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। और यहाँ पर इन्होंने चौबीस घंटे रहकर और ये तिरंगा फहराया है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ गेम 2010 में किसने भारत के लिए सर्वप्रथम स्वर्ण पदक जीता? तो देखिए ऑप्शन है साक्षी मलिक, गीता फोगाट, अंशु मलिक, विनेश फोगाट। और देखिए इसमें पांचवा ऑप्शन भी दिया गया है अप्रयासित, यानी कि हमें इसका प्रयास नहीं करना, ऑप्शन ई भी दिया गया है। तो देखिए इसमें जो सही आंसर है वह रहेगा गीता फोगाट, इसमें ऑप्शन बी सही है। देखिए 2010 में जो कॉमनवेल्थ गेम हुआ ये हुआ इंडिया में और जो कि नई दिल्ली में हुआ था। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले जो स्वर्ण पदक है ये गीता फोगाट के द्वारा जीता गया था। और देखिए गीता फोगाट का संबंध देखा जाए कहाँ से है तो ये है बलाली से। और बलाली देखा जाए कहाँ पर है तो ये है चरखी दादरी में, जो कि पहले भिवानी में होता था और अब ये चरखी दादरी में है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन हरियाणा के प्रथम उर्दू राजकवि हैं? तो देखिए हरियाणा के जो प्रथम उर्दू राजकवि हैं ये हैं लाला अनूपचंद आफ्ताब, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, कोटला हिल्स का स्थान कहाँ पर है? तो देखिए जो कोटला हिल्स है ये कहाँ पर स्थित है तो ये देखा जाए कहाँ पर है तो ये है नूंह जिले में, इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, ताज़ा स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 के अनुसार हरियाणा में वन आवरण राज्य के भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो देखिए ये करंट का क्वेश्चन है और फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 के अनुसार जो देखा जाए वन आवरण का जो भौगोलिक क्षेत्रफल है ये है 3.63, इसमें ऑप्शन ए सही है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के बारे में सही है? तो देखिए ऐसा देखना है कि कौन सा कथन है जो कि सही है। तो वन है, उच्च न्यायालय में कुल 56 न्यायाधीश हैं। टू है, रविशंकर झा पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। और थ्री है, न्यायालय भवन ली कार्बूजियर द्वारा डिजाइन किया गया है। तो देखिए इसमें ना मुझे लगता है कि इसमें ऑप्शन टू सही है, क्योंकि जो टू और थ्री है ये ही सही है। और जो वन पॉइंट है कि उच्च न्यायालय में फिफ्टी सिक्स न्यायाधीश हैं, तो देखिए यहाँ पर शायद फिफ्टी एट न्यायाधीश हैं। और अगर ये किसी को पता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, क्योंकि यहाँ पर जो न्यायाधीश हैं ये है, यहाँ पर न्यायाधीशों की जो संख्या है ये फिफ्टी एट है, क्योंकि जो थर्टी एट है ये तो स्थायी हैं, थर्टी एट स्थायी हैं और जो बाकी बचे थर्टी ये अतिरिक्त हैं, तो ऐसे करके फिफ्टी एट हो गए और यहाँ पर फिफ्टी सिक्स दिया है। तो देखिए ये अगर किसी को पता है तो आप बता सकते हैं। मेरे ख्याल से इसमें तो बी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो देखिए इसमें ना कुछ क्वालिटी कम है तो मैं बता देती हूँ। राज्य सरकार का जो संवैधानिक प्रमुख होता है वह राज्यपाल होता है, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार द्वारा प्रारंभ की गई संत शिक्षा रविदास सहायता योजना किसके लिए है? तो देखिए जो हरियाणा सरकार के द्वारा योजना शुरू की गई है संत शिक्षा रविदास सहायता योजना, तो यह है छोटे कारीगरों के लिए, इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए इसमें ना जो भी छोटे कारीगर हैं या फिर जो महिलाएं हैं इनको पच्चीस हज़ार रुपये की राशि दी जाती है, यानी कि पच्चीस हज़ार रुपये का लोन दिया जाता है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। और देखिए इस योजना की शुरुआत कब की गई, तो ये चार फरवरी दो हज़ार अठारह को इसकी शुरुआत की गई है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का प्रथम सामुदायिक रिजर्व साइट कहाँ पर स्थित है? तो देखिए हरियाणा का जो प्रथम सामुदायिक रिजर्व साइट है ये स्थित है, ये देखिए धनाड़ गांव है वहाँ पर है, लेकिन वो ऑप्शन में नहीं है। तो देखिए इसमें मुझे नहीं पता इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, अगर किसी को पता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, चैत्र चौदस का मेला किस जिले में होता है? तो देखिए जो चैत्र चौदस है ये मेला होता है कुरुक्षेत्र में, इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा लोक नृत्य हरियाणा राज्य का है? तो देखिए इसमें देखना है कि कौन सा ऐसा लोक नृत्य है जो कि हरियाणा राज्य का है, तो वह है धमाल, इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए बाउल देखा जाए कहाँ पर है, तो ये पश्चिम बंगाल में है, पश्चिम बंगाल का है। और यक्षगान देखा जाए तो ये कर्नाटक का है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। बिहू देखा जाए तो ये असम का है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, मनोहर ज्योति योजना हरियाणा सरकार की एक योजना है। तो देखिए जो मनोहर ज्योति योजना है ये हरियाणा सरकार की एक योजना है, तो ये किसके लिए है? तो देखिए ये है घरेलू सौर ऊर्जा बनाने के लिए। इसमें ऑप्शन सी सही है। मनोहर ज्योति योजना घरेलू सौर ऊर्जा के लिए है। और देखिए सौर ऊर्जा का मुख्यालय देखा जाए कहाँ पर है, तो ये गुरुग्राम में है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। और ये कब बना, तो ये 2015 में बना है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में मेरी फसल मेरा ब्यौरा प्रदान करता है। तो देखिए जो मेरी फसल मेरा ब्यौरा है इसके तहत जो भी फसल है उसकी उस फसल को बेचा जाता है। तो देखिए इसमें ऑप्शन बी सही रहेगा। कृषकों का लॉगिन करना, फसल बेचने हेतु कूपन पाने के लिए आवेदन करना, यानी कि ई खरीद के लिए ये योजना है, तो इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक खनिज पदार्थ है जो भारत में सिर्फ जिला भिवानी के गांव कलियाना में पाया जाता है? तो देखिए ऐसा कौन सा खनिज पदार्थ है जो कि भिवानी के कलियाना में पाया जाता है? तो देखिए वह है हिलना पत्थर। इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए ये अब भिवानी में नहीं है, ये चरखी दादरी में है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। चरखी दादरी है और पहले ये भिवानी में होता था, लेकिन अब ये चरखी दादरी में है। तो हिलना पत्थर पाया जाता है। और स्लेट पत्थर देखा जाए कहाँ पर पाया जाता है, तो ये रेवाड़ी में ना कुंड है वहाँ पर पाया जाता है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से हरियाणा के किस जिले में स्वामी ओमानंद सरस्वती संग्रहालय स्थित है? तो देखिए जो स्वामी ओमानंद सरस्वती संग्रहालय है ये है झज्जर में। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए इसकी जो शुरुआत की गई थी ये की गई थी 6 मार्च 2022 को। 6 मार्च 2022 को ना अपने जो सीएम है श्री मनमोहन सॉरी श्री मनोहर लाल खट्टर, इनके द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी और इसका शुभारंभ किया गया था। तो देखिए आगे है, निम्नलिखित में से सभी रेवाड़ी जिले की तहसीलें हैं सिवाय। तो देखिए जो रेवाड़ी जिले की तहसीलें हैं किसको छोड़कर है, तो रेवाड़ी है, कोसली है और बावल है, ये तीनों ही रेवाड़ी जिले की तहसीलें हैं। और जो कि नूह है ये नहीं है, ये मेवात में है, नूह है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में बायोमास प्लांट की शुरुआत कब हुई? तो देखिए जो हरियाणा में बायोगैस है या बायोमास प्लांट है इसकी शुरुआत ये की गई है 2015 में। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, तो देखिए ये है, ये संकेत किसको निरूपित करता है? तो ये ट्रैफिक रूल से संबंधित क्वेश्चन है, तो ये उल्टा मोड़ है, इसमें ऑप्शन डी सही है, मुझे भी यही लगता है। अगला क्वेश्चन है, एमवीए का अर्थ क्या है? तो देखिए जो एमवीए है इसका अर्थ है मोटर व्हीकल एक्ट 1988, इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, आप जिस वाहन को चला रहे हैं उसको आपको पता होना चाहिए। तो देखिए जिस भी वाहन को चला रहे हैं उस टाइम क्या पता होना चाहिए, तो ट्रैफिक संकेत और नियम ये सभी पता होना चाहिए, इसमें ऑप्शन बी सही है।
अगला क्वेश्चन है, फिफ्टी का संकेत दर्शाता है। तो देखिए जो फिफ्टी का संकेत है वह दर्शाएगा वाहन को फिफ्टी किलोमीटर की स्पीड से चलाएं, यानी कि ये स्पीड को दर्शाता है, इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, सिग्नल ट्रैफिक लाइटों में कौन से कलर का प्रयोग होता है? तो देखिए ये लाल, हरा और पीला इसी कलर का प्रयोग होता है, इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए अब आगे शिक्षण से संबंधित क्वेश्चन आ गए हैं। तो इस देखिए फ्रेंड्स ये था आज का पेपर, इसमें जो भी हरियाणा जीके से संबंधित क्वेश्चन आए हैं उनको हमने किया है। और देखिए अगर आगे भी हरियाणा जीके से संबंधित क्वेश्चन मिलते हैं तो उनको भी करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स अगर आप हरियाणा में किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इस वीडियो को अवश्य देखना। और ये देखिए एक और क्वेश्चन आ गया है, निम्न में से हरियाणा के किस जिले में जयंती पुरातात्विक संग्रहालय स्थित है? तो देखिए जो जयंती पुरातात्विक संग्रहालय है ये आएगा जींद में, इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए एक और संग्रहालय है जो है जो कि कुरुक्षेत्र में है, तो वह भी आप सभी को ध्यान रखना है। और वह संग्रहालय कौन सा है? तो देखिए वह है श्री कृष्ण संग्रहालय, जिसकी स्थापना 1987 में हुई है, वह कुरुक्षेत्र में है, तो आगे वह भी पूछा जा सकता है, तो आप सभी को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, स्वर्ण कुमार के नाम पर हरियाणा के किस जिले का नाम पड़ा? तो देखिए वह पड़ा है सोनीपत का, इसमें ऑप्शन डी सही है। और इसे सोनप्रस्थ के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। और देखिए फतेहाबाद ये किसके द्वारा बसाया गया, ये आप सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और महेंद्रगढ़ का जो प्राचीन नाम है ये कानोड है। और ये देखिए हिसार है, ये कब बसाया गया, तो ये भी आप सभी को बताना है। और आगे है, उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र कहाँ पर स्थापित होगा? तो देखिए जो उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र है ये है गोरखपुर में, और इसमें ऑप्शन डी सही है। और गोरखपुर कहाँ पर है? तो ये है फतेहाबाद में, तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। आगे है, तो देखिए फ्रेंड्स आगे अब फिर से जो टीचिंग के सब्जेक्ट हैं उनसे संबंधित क्वेश्चन है। तो देखिए इसमें हरियाणा जीके से संबंधित क्वेश्चन हमने करवाए हैं। तो देखिए ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन का बटन भी दबा लेना, ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप सभी तक आता रहे। Thank you.